प्रियंक का चोपड़ा के पती और सिंगर निक जोनस का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है इसमें निक जोनस स्टेज छोड़कर भागते वे नजर आ रहे है कहा जा रहा है कि निक के माथे पर किसी ने लेजर लाइट पॉइंट कर दी जिसके तुरंत बाद उन्होंने स्टेज छोड़ दिया दरसल 15 अक्टूबर को निक जोनस अपने भाईयों केविन और जो के साथ प्राग चेक रिपब्लिक की राजधारी में परफर्म करने पहुँचे थे इसी दोरान उनके साथ ये घटना घटी इस कांसर्ट के सोशल मीडिया पर दो वीडियों वाइरल हो रहे हैं एक वीडियो में निक की बॉडी और माथे पर लेजर लाइट देखी गई दूसरे वीडियो में वे स्टेज से जल्द बाजी में भागते दिखाए दिये वे अपने हाथ से टाइम आउट का इशारा करते नजर आए कहा जा रहा है कि यह इशारा सिक्यूरिटी टीम के लिए था एक न्यूस के मताबिक जोनस ब्रदर्स ने इस घटना के बाद अपने कांसर्ट को थोड़ी देर के लिए रोक दिया था हाला कि जल्द ही उन्होंने कांसर्ट फिर से शुरू कर दिया था अब इसे लेकर कई तरह की बाते सामने आ रही है हो सकता है कि निक के उपर किसी ने दूर से लेजर गन तान दिया हो कहा यह भी जा रहा है कि किसी फेन ने उनके उपर नॉर्मल लेजर लाइट यूज किया कॉंसर्ट में ऐसे लेजर लाइट का अक्सर यूज होता रहता है